नमस्कार, मैं हूं doctor Varun Prabha और स्वागत करती हूं आप सभी लोगों का अपने इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं AG ratio test के बारे में। AG ratio यानी कि Albumin Globulin ratio test के बारे में हम डिस्कस करेंगे। ये दोनों जो प्रोटीन्स होते हैं ये हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नॉर्मल रेशियो में रहना हमारे अच्छे हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो आज के अपने इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे AG ratio test के बारे में, समझेंगे कि ये रेशियो क्या होता है, Albumin और ग्लोबुलिन क्या होता है, इनकी इम्पोर्टेंस क्या है, इनका जो टेस्ट होता है वो कैसे होता है, उसका इंटरप्रिटेशन कैसे किया जाता है, उसका Normal range क्या होता है। तो आगे बढ़ते हैं, लेकिन आगे बढ़ने के पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी कर लें ताकि आपका कोई भी अपडेट मिस ना हो। तो जैसा कि मैंने पहले बताया, Albumin और Globulin ratio, जो Albumin और ग्लोबुलिन होता है ये दोनों प्रोटीन्स के नाम है और हमारे शरीर में इनकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। जो Albumin होता है ये लिवर के द्वारा बनाया जाता है और हमारे शरीर में जो मेडिसिन्स हैं, हार्मोन्स हैं, विटामिन्स हैं और बाकी जो इम्पोर्टेंट सब्सटेंस होते हैं वो ब्लड के द्वारा इनका जो ट्रांसपोर्टेशन होता है Albumin उसमें काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। साथ ही साथ जो दूसरा प्रोटीन है ग्लोबुलिन, वो हमारे शरीर में इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है, हमारे शरीर को स्ट्रॉन्ग करता है, जो इन्फेक्शंस होते हैं उनसे लड़ता है। साथ ही साथ जो इम्पोर्टेंट सब्सटेंस है उनके ट्रांसपोर्टेशन में भी मदद करता है। और जो ग्लोबुलिन होता है वो लिवर के द्वारा और इम्यून सिस्टम के द्वारा बनाया जाता है। तो इस ब्लड टेस्ट के द्वारा जो Albumin और ग्लोबुलिन का रेशियो होता है उसको जांचा जाता है और अगर ये एबनॉर्मल रेशियो आता है या नॉर्मल से बढ़ा या घटा आता है तो कई सारे हेल्थ इश्यूज़ को इंडिकेट करता है। तो यूजली इससे हम आ, किन कंडीशंस में करवाते हैं, यूजली इससे हम क्या समझ सकते हैं, अगर लिवर डिजीज़ है, किडनी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या न्यूट्रिशनल कोई प्रॉब्लम है, बेसिकली इन कंडीशन में AG ratio का इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस काफ़ी बढ़ जाता है। साथ ही साथ आप जानते हैं कि कब और किन कंडीशंस में इस टेस्ट को हमारे डॉक्टर एडवाइस करते हैं। ये कॉम्प्रिहेंसिव मेटाबॉलिक पैनल का टेस्ट है और हमारे डॉक्टर अगर सस्पेक्ट करते हैं कि प्रोटीन का जो रेशियो है इसमें एबनॉर्मेलिटी हो सकती है, Albumin या ग्लोबुलिन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकती है, हमारे लक्षणों से उनको अगर हमारे डॉक्टर को लगता है तो ये टेस्ट फिर करवाया जाता है। जो लक्षण हैं वो कुछ इस तरीके से हैं। अगर हमारे शरीर में, हमारे पैर में, हमारे एंकल में, पेट में और स्वेलिंग हो सकती है जो कि एबनॉर्मल रिटेंशन ऑफ फ्लूइड्स होती है तो ये टेस्ट करवाया जाता है। साथ ही साथ थकान काफ़ी ज़्यादा हो, जॉन्डिस से रिलेटेड Symptoms अगर दिख रहे हैं, वॉमिटिंग और नोजिया की प्रॉब्लम हो रही है, भूख नहीं लग रही है और यूरिन में ब्लड आ रहा है, तो इन सारी कंडीशन में ये जो टेस्ट होता है ये करवाया जाता है। तो अब समझते हैं कि इस टेस्ट को कैसे परफॉर्म किया जाता है और इस टेस्ट को करवाने के दौरान क्या क्या प्रिपरेशन और क्या क्या precautions लेनी होती हैं।
तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि ब्लड में हम AG का जो रेशियो है वो चेक करते हैं, तो ये एक ब्लड टेस्ट है जिसके लिए हमें ब्लड सैंपल की ज़रूरत होती है जो कि हमारे एल्बो की वेन से लिया जाता है और उसको लैब एनालिसिस के लिए भेजा जाता है और उसका जो रेशियो होता है Albumin और ग्लोबुलिन का उसको जांचा जाता है। तो इसका जो Normal range होता है उसके बारे में अब जान लेते हैं। तो AG ratio 1.1 से लेके 2.5 तक जो होता है वो नॉर्मल होता है। अच्छा, इस टेस्ट को करवाने के पहले एज सच कोई खास प्रिपरेशन की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन किसी भी तरीके का अगर आप मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो ओवर द काउंटर मेडिसिन है या फिर कोई प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है या फिर किसी भी तरीके का कोई भी हेल्थ सप्लीमेंट ले रहे हैं, तो अपने डॉक्टर को उसके बारे में ज़रूर इन्फॉर्म करें। साथ ही साथ जब भी आप कोई टेस्ट करवाते हैं, मेडिकल टेस्ट या इन्वेस्टिगेशन करवाते हैं, तो कोशिश करनी चाहिए कि हमेशा जो लैब या सेंटर है वो रिलायबल हो, वो रजिस्टर्ड हो, क्योंकि जो रिजल्ट आता है उसी के बेसिस पे ही सारी जो डायग्नोसिस होती है, वो ट्रीटमेंट प्लानिंग होती है की जाती है, तो वो काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल होता है रिजल्ट। तो इसके लिए अगर आपको भी किसी लैब के बारे में जानकारी चाहिए तो हमारी टीम ने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैसे ही लैब का लिंक दिया जिसकी आप मदद ले सकते हैं। तो अब जान लेते हैं कि अगर ये Albumin और ग्लोबुलिन का रेशियो नॉर्मल से कम आता है तो इसका क्या मतलब होता है। तो लिवर डिजीज़ में, किडनी डिजीज़ में या फिर कुछ एक तरीके के ऑटो इम्यून कंडीशंस होते हैं जैसे कि ल्यूपस, इन कंडीशंस में जो AG ratio है वो कम आ सकता है नॉर्मल से। साथ ही साथ किन कंडीशंस में AG ratio नॉर्मल से ज़्यादा आ सकता है, अब इसके बारे में जानते हैं। कुछ एक तरीके के जेनेटिक डिसऑर्डर्स हैं, ल्यूकीमिया है, इन कंडीशंस में नॉर्मल से ज़्यादा AG ratio आ सकता है। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि AG ratio को जांचने के साथ ही साथ टोटल प्रोटीन भी कई बार जांचा जाता है। उसके अलावा सेपरेटली Albumin का जो वैल्यू है और ग्लोबुलिन का जो वैल्यू है उसको भी जांचा जाता है एज पर रिक्वायरमेंट। तो आज के इस वीडियो में हमने डिस्कस किया जो AG ratio test है, यानी कि Albumin Globulin ratio का जो टेस्ट है वो क्या होता है, उससे जुड़ी जो बाकी जानकारियाँ हैं उसको भी हमने शॉर्ट में समझने की कोशिश की। तो उम्मीद करती हूँ जो आपकी अंडरस्टैंडिंग है इस टेस्ट के टुवर्ड्स वो काफ़ी बड़ी होगी। उसके अलावा भी अगर आप कुछ जानना चाहते हैं, किसी तरीके का कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।